This is lecture 1 of Ratio and Proportion. Complete Basic से पढ़ने वाले हैं, चलिए. percentage जैसे देखा था ना, उसी तरीके से. सबसे पहली बात यार यहां पर करते हैं, क्या Ratio and Proportion से, सबसे पहले Basic? क्या हमें देखने की जरूवत है कि Ratio and Proportion से कितने सवाल आते हैं? कोई ज़रुवत नहीं हमें देखने की ratio proportion से कितने सवाल आते हैं चाहे ratio proportion से आपको प्री में एक only ratio proportion से आपको एक सवाल न दिखे लेकिन ratio and proportion का अनुपात एवं समनुपात का use होगा कई सारे chapters में चाहे arithmetic का कोई भी chapter क्यों ना profit and loss ही कहलो चलो profit and loss कहलो CP और SP का ratio बोलता है या नहीं बोलता है बोलता है ना तो ratio की हमें धंग से अच्छे से basic को समझ लेना है क्योंकि वो हर एक chapter में use होने वाला है even geometry में भी आपने देखा होगा interior और exterior angle का जो ratio है वो दो अनुपात तीन है हाई ना बस इस छोटे से जो कैसे दो तीन ratio पर एक साथ join करते हैं वो चीज को समझना आवशक है ठीक है वो यह समझना आवशक है that's all अब कोई comment में बातचीत नहीं होगे है सब बात end में होएंगी तो ratio का एक overview हमने क्या लिया कि भाई इससे भले सवाल कितने भी आएं नाएं हमें इस chapter को ढंग से समझते हुए पढ़ना है questions पर बहुत जादा focus नहीं करना इसके concept पर focus करना percentage ratio mixture allegation पूरे arithmetic का base है जड़ है इसे इसे week छोड़ दिया तो काम नहीं चलेगा देखिए ratio होता क्या है अगर बहुत आसान भासा में मैं कहूं तो यह और कुछ नहीं यह fraction होती है यह भिन होता है ratio क्या है भिन है fraction है अच्छा ratio की कोई unit होती है क्या fraction मैंने कह दिया two by three two by three मतलब तीन मैंसे दो परसंटेज में भी यह पढ़ा था तो इसके कोई unit नहीं होती है अगर मैं कहूं कि एक class में 14 अगर आपको यह sessions अच्छे लग रहे हैं तो आगे जो मैं आपको information बताने वालों वह आपके लिए important है कई सारे management से जानना चाहरे हैं कि मैं अभी presently कहां पढ़ा रहा हूं या मेरे live और latest batch कहां पर चल रहे हैं तो मैं प्रजेंट ली अड़ा 24-7 पर पढ़ा रहा हूं जहां पर अभी जो बैच चल रहा है that is inspector batch 1.0 यह किन exams पर focus कर रहा है SSC के सभी exams पर focus करेगा क्योंकि आप यह बात जानते हैं कि सबका syllabus approximately सेम है इवन आप इस बैच से जो है state exams को भी cover कर सकते हैं अब अगर आप इस session को 6-7 महीने बात देख रहे होंगे तो यहां पर inspector batch 2.0 start हो चुका होगा जो भी latest batch इस time पर यह उस time पर चल रह आएगा arithmetic advance हम पढ़ा रहे होंगे at present price इसका यह है आगे आने वाले future में हो सकता है इसका price कुछ अलग हो लेकिन maximum discount के लिए जो code रहेगा वो यही रहेगा इस batch की अगर मैं highlights की बात करूं जो कहीं पर भी नहीं आपको मिलेगा that is mentorship यह guidance कई बार क्या होता है आप तैयारी कर र में आप वो guidance मेरे से ले पाएंगे और यह two-way communication होगा यानि यहाँ पर इस app पर जो setup है वो zoom meeting से मिलता जुलता है यानि हम live internet कर सकते हो two-way communication होगा साथी साथ जो toppers mindset है जो कि यह two hours का ऐसा session है जो आपकी तैयारी में लगने वाले समय को 5-6 मेने बचा सकता है वो इसमें free of cost मि नहीं पता है कि या toppers mindset क्या है तो उसका link भी आपको description में मिल जाएगा एक बार देख लेना लड़के हैं दूसरी class में 20 लड़के हैं एक class में 14 लड़के हैं दूसरी class में 20 लड़के हैं तो हम लड़कों का ratio बता सकते हैं काटा पीटी करके ठीक है इसी तरीके से किसी के पा पांच तो apple हैं बोले तो सेब हैं हैं और 20 मेरे पास oranges हैं तो apple upon oranges में नहीं कर सकता आप को कि नहीं सर्थ हम तो बता सकते हैं कि 1 ratio 4 है यह 1 ratio में 4 आप से पूछू है क्या है तो यह है number of apples और number of oranges का ratio मतलब उनकी संख्या का ratio तो संख्या की तो कोई unit है यह नहीं यह apple और oranges की सं संख्या का ratio है तो संख्या की unit same होती है तो 1 ratio 4 आगा है बहुत basic है और कुछ नहीं है अब देखो हम यहाँ पर देख रहे थे ratio कैसे denote करते हैं तो ratio को ऐसे दर्शा आते हैं या यह कहलो कि divide एक ही बात है अगर मैं कहूं A ratio B बराबर है 2 ratio 3 इसका मतलब हो गया कि इसका मतलब A by B is equal to 2 by 3 ratio का मतलब divide है ratio का मतलब divide है समानुपात देख रहे हैं समानुपात यानि का मतलब समान हो अनुपात समान अनुपात तो proportion को कैसे denote करते हैं तो proportion को समान अउपात को चार बिंदों से denote करते हैं और इसी को हम कहते हैं equal to इसी को हम क्या कहते है equal to देखें यहाँ पर A ratio B यानि इसी चीज़ को हम लिख सकते हैं किर A ratio B is proportional to इसका अउपात समान है किसके अनुपात के इसके अनुपात के बात क्लियर है मेरे भाई सभी को सभी को क्लियर है भाई साउंड 3D में कैसे आ सकती है रिवार्ड वाला क्वेशन कल होगा ठीक है हाँ उसको बहुत जल्दी अपडेट कर देंगे बट कंसेप्ट सारे वही है वो थोड़ी सी ओल्ड वीडियोज होगे उन्हें थोड़ा ठीक चलिए इतनी बात क्लियर है नोट करते जाएगा साथ में आप जैसे मैं आपसे पूस्ता चलो हूँ जो फर्स टाइम पढ़ रहे हैं कि भाई डन है तो डन का मतलब डी रिपीट करना होगा कहीं पर तो आर जभी फालतू इदर उदर का बात पूछ रहे है वो बाद मे end में जाके अब बिल्कुल बात चीत नहीं करने बीच में केवल पढ़ाई की बात ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले सवाल मतलब सुरू करते हैं सवालों की प्रक्रिया को चलिए so the first question आपके सामने ये रहा type 1 डालेंगे basics class के बाद pdf आपको telegram के चैनल पर मिल जाएगी सवाल जरूर नोट करेंगे notes जरूर बनाएंगे telegram चैनल का link description में है pdf आपको class के बाद दे दी जाएगी चलिए बताइए कोई भी गलती ना करे बिल्कुल बिल्कुल zero level से चल रहे है और उन search and indices का बागी वाला जो part of हमने algebra में कर रखा है ठीक है देखो ये सवाल 99 परसेंट तो ऐसा ऐसा है कि यह सवाल सीधे सीधे सी नहीं पूछने वाली ऐसे सवालों का यह basics है इसका application होगा सवाल में इसका application होने जब हम इन चीजों को calculate कर पाएंगे देख बहुत basic है देखो a by 7 बराबर है किसके b by 5 के और यह बराबर है किसके c by 3 के ठीक है आगे आगे जाते हुए गलती कोई नहीं करेगा ठीक है देखिए a by 7 जो है वो b by 5 के बराबर है जो की बराबर है c by 3 के अब देखो अगर मुझे यह सब बराबर करना है अगर मुझे यह सब बराबर करना है तो आप मुझे खुद बता दो कि a की value में क्या डालू b की value क्या डालू और c की value क्या डालू तो आप को होगे sir one जो है बराबर होता है one के बराबर होगा one के सभी को अगर हमने one कर लिया तो सब बराबर हो जाएं भाई इसी में गलती होगी अभी आगे देखना देखो सौम्या ने गलती करी दी क्या ज़रूरत थी भाई कुछ गलती कर भी ने आप जो रहा कमेंट सेक्शन में देखेंगे जैसे हम दो तीन सवाल भी देखेंगे ना सब का कन्फ्यूजन बाहर आने लग जाएगा तो समझत लेवल जो है वो प्री के थ्रू ही गुजरेगा है ना चलिए इसे बताईए तब ही हमारे को पता है न क्या है कैसे निया प्लीज मुझे वैसे ही पढ़ाने दे ना चलिए दीपक ये तो मैंने पहली बोल रखा था कमेंट करी अरुन सब बेस्ट है चलिए अब यहाँ पर वो चीज आ रही है जो पिछले सवाल में दे रहे थे तीन पांच साथ बहुत बढ़िया पंदरा इकिस पैती शांदार चलिए भई बिलकुल जीरो से चलना कई श्टूंट को लगए सर भई जिनको बहुत बेसिक लग रहा है वो एक दो क्लास के बाद मिलेंगे एक दो क्लास के बाद आना तब जल्दी करके दिखाएंगे मगर बेसिक के ठूँई वो जाएगा देखो अब यहाँ पर क्या कह रहा है अब इस बात को बड़े आराम से गौर से समझेयेगा अगर अगर का जो ratio है वो 1 by 7, ratio 1 by 5, ratio 1 by 3. असका मतलब मत्रत क्या है? Ratio तो ABC का यही है, A की value ये रही, B की value ये रही, और C की value ये रही, मतलब अगर A की value 1 by 7 होगी, तो B की value 1 by 5 होगी, तब C की value 1 by 3 होगी, लेकिन वो यही पूछ रहा है, ये क्या नहीं लग रहा हमें देखने में अच्छा नहीं लग रहा तो इसी बात को घुमा फिरा के क्या लिख सकते हो वो बताओ इसका मतलब यही है कि A 1 by 7, B 1 by 5, C 1 by 3 है बिल्कुल सही है यह भी C का रेश्यो है लेकिन ऐसा करो नीचे से इन सब को हटाओ डेनॉमिनेटर को हमें 1 चाहिए डेनॉमिनेटर में उसी को कहते है इक्वेलेंट तो देखो 7, 5, 3 क्या कर सकते है भाई तो अब ऐसा करो सब को एक ही नंबर से मल्टिप्लाइ कर दोगे तो कोई फरक पड़ेगा क्या जैसे मैंने लिखा a by b यानि कि a ratio b अगर मैंने इसे भी 2 से multiply कर देए इसे भी 2 से multiply कर देए तो कोई फरक तो पड़ेगा नहीं तो वही है हम तीनों को एक ही नंबर से multiply कर देते हैं किस से 7, 5 और 3 तो क्यों ना सब की LCM से multiply कर दें क्योंकि नीचे से यहां से 7 हटाना है यहां से 5 हटाना है यहां से 3 हटाना है लेकिन multiply सब को एक ही नंबर से कर सकते हैं तो सब को multiply कर दो किस से 7 इंटू मैं 5 इंटू मैं 3 सब को 7 इंटू मैं 5 इंटू मैं 3 से multiply कर दिया तो कितना आ जाएगा 5 से 5 गया 7 3 21 और यहाँ पर कितना जाएगा 3 से 3 गया 7 5 जा 35 ठीक है ऐसे कुछ जादू टोना नहीं पड़ना है कि बटा इसमें कुछ नहीं करना साथ है तो साथ को छुपा दो 5 इंटू 3 यहां लिख दो 5 को छुपा दो 7 इंटू 3 अरे तुम इंस्पेक्टर बने चुपाने वाला खेल बच्चों का है आगे देखेंगे कहां पर और और हम गलत गलत तरीके से ट्रिक चकर में फस जाते हैं और वहाँ पर लंबी कैल्कुलेशन कर लेते हैं बेसिक सी बात है है या ना आदेते कमेंट पड़ लिए प्लीज बार बार ना करें ठीक है समझ ग कीजिए LCM से multiply करने की कोशिश करते हैं LCM से बढ़ा भी multiply कर दिया तो कोई tension वाली बात नहीं है ठीक है आगे बढ़ सकते हैं done है राजीव दास अगर LCM से multiply नहीं किया किसी और number से multiply कर दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं है अगर कि दो मैं बीच में अब आगे नहीं बोलूँगा देखो जो स्ट्रेंट्स कह रहे हैं कि परसंटेज का एक वीडियो रह गया था दो वीडियो रह गया थे आपको दिख रहा है ना नीचे एप का लिंक होगा आप एक दिन का free trial ले सकते हैं complete परसंटेज क्या आपको सारे चेप्टर का डेमो मिल जाएगा जो भी पेड़ वाला है वहां से देख लो यार है ना चलिए आगे बढ़े अगले सवाल पर कि चलिए हाँ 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 रहा अगवरा जो अब कोई बार-बार कमेंट कर रहेगा ब्लॉग करना बढ़ेगा बाकियों को कमेंट करने दीजिए ठीक है वही तो मैं कह रहो राहूल क्या दिक्कत है उसमें चलिए बहुत बढ़िया तो यहां पर प्रशान्त का अंसर सबसे पहले आया है उसके बाद गौरव का ठीक है बाकी फिर रवी फिर मंडल जी कुमार योगेश ठीक है चलिए अरे हम बात ही नहीं करेंगे जो कमेंट करने दो चिंता ना करो आप देखो यह क्या बराबर है 3B के बराबर है 5C के सवाल कैसे आगा यह शायद सवाल ना पूछे SSC और उसके मूड का पता नहीं है पूछ लेगी तो हम थोड़ी कहेंगे बेसिक सा सवाल है कभी भी किसी सवाल को हलके में मत लेना कारण क्या है कि यह सवाल भी आपको दो नंबर देगा और ब इसके बराबर हो जाए इसके बराबर हो जाए इसके बराबर हो जाए इसके बराबर हो जाए कैसे करेंगे आपके पास दो तरीके हैं दोनों ही समझ लो जैसे मन करें वैसे कर जाओ पहला आप कर सकते यार इसको भी 1 बना लेते हैं दूसरे को भी 1 बना लेते हैं तीसरे को भी 1 बना लेते हैं, एक तरीका तो यह है, तो भाई इसको 1 बनाना है, तो बताओ A की value क्या डालूँ, आपको 1 by 2, मैं कहूँ इसको 1 बना दो, तो B की value 1 by 3, मैं कहूँ C की value क्या डालोगे, तो 1 by 5, आ गया हमारे पास A, B, C का रेशियो, लेकिन option में वो यह देगा नहीं, यहां पर बचेगा 2 in 2 में 5, और यहां पर बचेगा 2 in 2 में 3, तो कितना आ गया, 15, 10 और 6, बिल्कुल clear है, कोई दिक्कत परिशानी नहीं है, कहीं आपने हो सकता है, ऐसे भी सीखा हो दूसरा तरीका, क्या दूसरा तरीका सीखा होगा, कि भाई, यहां पर हम क्यों ना ऐसा क करें, इसको भी LCM के बराबर कर दें, इसको भी LCM के बराबर कर दें, और इसको भी LCM के बराबर कर दें, what does it mean, इसका मतलब क्या है, देखिए, इसका मतलब यह है, कि यह जो नंबर है न, 2, 3, 5 का LCM बना दें, यहां भी 2, 3, 5 का LCM बना दें, और यहां भी 2, 3, 5 का LCM बना तो यहार A की जगे बताओ मैं क्या लिखूं कि यहां पर 2 in 2 में 3 in 2 में 5 हो जाए तो आपके एक जगे 3 in 2 में 5 लिख दो मैं कहूं B की जगे क्या लिखोगे तो आपके 2 in 2 में 5 लिख दो 3 तो पहले ही है और C की जगे 2 इंटू में 3 C की जगे 2 इंटू में 3 आगे आंसर कितना 5-3 जा 15, 5-2 जा 10 और 3-2 जा 6 अब एक और बात अराम से सुनना एक और एक चोटी सी बात यह है कि जरूरी नहीं है कि यहाँ पर एकदम exact answer आजाए हो सकता है कि काटा पीटी करनी पड़े मतलब समझें जैसे माल लो मैं यहाँ पर लिख दू 30 समझ ना यहाँ पर हमने लिख दिया माल लो 30 अब जो इस तो सिर्फ और सिर्फ रटते हैं यहाँ पर अगर 30 लिख दिया तो क्या करना पड़ेगा तो 2 इंटू में 3 इंटू में 30 हर जगे अब यहाँ तो LCM समझो 2, 3 और 30 का LCM कितना 30 तो यह समझो कि मुझे हर जगे है अराम से सुमझेंगे इस बात को यहाँ तो ऐसा करो सबसे पहले इतना लिख लो फिर D टाइप करो फिर आगे समझेंगे नोट ज़रूर करना है यहाँ पर आप टाइम वेस्ट करने नहीं आए हो ठीक है नोट करने कुछ सीखने आए हो कुछ सीखने को नहीं मिल रहा है तो जा सकते हैं जाना ही चाहिए टाइम वेस्ट थोड़ी करेंगे पहले इतना नोट कर लो कि अपने पास दो तरीक होते हैं अब इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करते हैं फिर आगे समझेंगे D is for done ठीक है done है सबका राजश मैंने बोल दिया एप से देख लो चलो done है सबका अब थोड़ा से हिसको twist करते हैं थोड़ा से क्या किया यहाँ पर हमने यहाँ पर 30 कर दिया हमने क्या किया यहाँ पर 30 कर दिया अब जब आंसर बताऐ कितना होगा फटा-फटासे एक महाँ बड़ाànसर रगड दो कितना हो रह थटी डालने से आयूशी repeat कर रहा हूँ, मैं अभी repeat करता हूँ बताईए सब जो है एक बार ही अपना answer देख लेंगे कि हम answer क्या दे रहे हैं, बाकी students answer क्या दे रहे हैं कौन सही दे रहा है, कौन गलत दे रहा है थोड़ा comment section भी देखिए, उससे आपको motivation मिलेगा कि यार गलती मैं नहीं काफी कर रहे हैं, है ना या यह भी motivation मिलेगा, काफी गलत कर रहे हैं, मैं सही कर रहा हूँ तो comments को भी थोड़ा सा देखेंगे, देखिए अब हमने दूसरा point क्या सीखा था, कि यार हम क्या करते हैं हम यहाँ पर भी LCM ले लेते हैं, यहाँ पर भी LCM लिख देते हैं, यहाँ भी LCM लिख देते हैं LCM किस का, तो LCM भी number का, 2330, 2330 का LCM लिख देते हैं, मैं देखा है 2330 का LCM, तो 30 होता है 2, 3 और 30 का LCM 30 है तो मैं यहाँ पर चाहता हूँ number 30, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर 30 बन जाए मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर भी क्या बन जाए 30 बन जाए मैं speed को थोड़ा कम करता हूँ, मुझे लग रहा है थोड़ी सी जादा हो रही है टोड़ी सी जाद है निए थोड़े दीरे बोलता हूँ और यहाँ पर भी कितना बन जाए यहाँ पर भी 30 बन जाए अब बताओ यहां 30 बनाने के लिए A की value कितनी 15 B की value कितनी 10 किकी value कितनी 1 बस इतनी सी बात है कई students कई जएगे क्या-क्या रट लेते है MWF का मतलब है Wipul Monday, Wednesday, Friday मेरी पूरी कोशिश रहते Monday, Wednesday, Friday कर पाऊ नहीं हो पाती है तो यार यह मानना कि मेरी जो plus की class होती है 8 बुजे उसके लिए मैं prepare कर रहा होता हूँ यह दिक्कत हो जाती है कभी-कभी क्लास वरना Monday, Wednesday, Friday 6 पीम पर रहा करेगी कभी नहीं होती है तो आजाओ 6 बजे नहीं हो रही है तो छोचो मतलब नहीं है और टेलिग्राम चैनल पर पहले अपलोड करते हैं तो ज़्यादा सोचने की ज़रूद नहीं है ठीक है चलिए यहाँ पर आते हैं अरुन बस एक लेक्षरी रहा ना बस उसको कर दें खतम चिंता ना करो अब आगे आ जो एर कई स्ट्रेंट्स इसके लिए क्या ट्रिक पकड़ते हैं कि ऐसा करते हैं यहाँ पर 2 है तो 2 को छोड़ो 3 और 30 लिख लो ठीक है क्या ट्रिक करी कि 2 तो यहाँ पर है अभी ये आगे और कटेगा तो तीन से गया ये दस बार और तीन से गया ये तीन और आगे कट रहा है दो से कट रहा है ये पांच बार फिर दो से कटेगा ये पंद्रा बार अगर हमने नहीं काटा अगर हमने नहीं काटा तो क्या हो जाएगा अगर हमने नहीं काटा तो हमारी केल्कुलेशन बढ़ जाएगी अभी तो क्या था अभी तो क्यों रेशियो बताना था रेशियो निकाल लिया आराम से बैठके यहां पर लेकिन टाइम फालतू लग गया जब को एक नंबर को डिवाइड करना पड़ेगा अभी वो बात करेगा कि भाई तीन लड़के हैं एक नंबर बनता तो सिर्फ ट्रिक्स के पीछे नहीं भागना है ठीक है 30C कैसे आया सर देखो 30C देखो हम 30 यह पहली गिवन था अब सवाल हमने कर दिया अगर 2A बराबर 3B बराबर 30C यह सवाल हम खतम कर चुके हैं यह सवाल खतम कर चुके हैं दूसरा सवाल था ठीक है ठीक है रोशल उतना बहुत एक बार प्रीवेस एर करके तो देखो ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर नोट करते जाएंगे पर आप पर लाइव क्लास नहीं रिकॉर्डेड है ताकि आप वहाँ से फटाफट पढ़ सके लाइव में कई बार डिस्टरबेंस होता है नोट्स नहीं बना पाते हैं ठीक है इसलिए चलिए तो यहाँ पर आंसर देखेंगे 105, 110, 36 टाइम देखना इस वेरी इंपोर्टेंट कि हम कितनी देर में आंसर दे रहें ठीक है चलिए बहुत बढ़िया जैसे इस पांच इस्ट्विंट आंसर दे देंगे आप में से सही हम आगे बढ़ेंगे क्या है अब यहाँ पर काफी लोगों को टाइम लग गया आप देखिए नीचे और काफियों का गलत आ रहा है क्योंकि अब दौनों चीजें एड हो गई अब क्या हो गया दौनों टाइप एड हो गया अब वो कह रहा है कि 2A by 7 बराबर है 3B by 11 बराबर है 5C by 6 बराबर है 5C by 6 इसलिए हमें सब आना चाहिए इसलिए हमें सब आना चाहिए अब देखो यार मैं A B C की value क्या डालूं कि यह तीनों चीजें बराबर हो जाए अब यहाँ पर LCM लेने में तो बन नहीं रहा तो फटा-फट से हमने सुचा टाइम नहीं लगा ना ट्रिक वरि 1 बन गया इतनी बात clear है उसके बाद यह ABC का ratio आ चुका है यह answer बिलकुल सही है लेकिन option हमें ऐसा नहीं देगा वो चाहता है कि हम इस गंदगी को साफ कर दें तो क्या करेंगे 2-3-5 को हटाना है तो सब को 2-3-5 से multiply कर दो जैसे आप सब को 2-3-5 से multiply करेंगे तो यहाँ पर आ 2-2 में 5 बचेगा 3 तो cancel out हो जाएगा same way यहाँ पर 2-2 में 3 बचेगा 5 cancel out हो जाएगा clear है मेरे भाई हाँ या ना सब देख लेंगे ठीक है चलिए स्वदित शिवादीत चौबे यार बहुत खुशी हुई ठीक है चलिए clear है ना सबको answer कर लेंगे इसे 5-3-0-15 यह 7-3-0-21 इंटू में 5-105 रेशियो 1-1-0 रेशियो 36 आगे कट रहा है क्या नहीं कटेगा आगे कट रहा है नहीं कट रहा पांच और एक छे नहीं कट रहा आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर ठीक है अभी जीत बिलकुल करते हैं बिलकुल करते हैं मैं भी उसके बहुत इंतजार में बैठा हूँ बट अगर आप उसे ले चुके हैं तो बस वीडियो की quality आपको जो भी एप पर percentage पढ़ा है वीडियो की quality आपको थोड़ी सी बेकार लगेगी क्योंकि तब मैंने start किया था फो जो students answer दे देते हैं वो फटाफट से फिर note कर लिया अगरो सवाल को ठीक है और satellite अविनाष ने काफी बार repeat की कहा है देखो repeat भी देख लो repeat देखो क्या किया हमने यहां पर जिनको था थोड़ा सा डाउट यह चीज तो हमें दी हुई है अब बस A की value मैं क्या डालूं B की value क्या डालूं C की value क्या डालूं कि यह सब 1 हो जाएं सब कितने हो जाएं 1 यह पूरा 1 बनाना है मुझे यह पूरा 1 बनाना है यह पूरा 1 ब डालोगे 11 by 3 C की वैल्यू का डालोगे 6 by 5 बस फिर एलसियम ने लिया खतम कोई डाउट वाली बात ही नहीं है दंगवाल वो रोक दिया है वो रोक दिया है ठीक है फिर कमेंट ना करें करपया चलिए आज आते हैं इस पर अब ये वाले सवाल बड़े ही आसान होते हैं कि ये वाल पी और क्यू का रेशिय पूछ रहा है 20 परसंट तो देखो आगे जाके आप खुद करने लगेंगे देखो 20 परसंट का अंदर 20 भाई 100 ओफ यानि कि multiply P प्लस Q बराबर 50 परसंट यानि 50 भाई 100 इंटू में P माइनस Q देखिए आगे चलके आप खुद ये बात देखेंगे या आप अगर पढ़ चुके हैं तो 9 हटा देते हैं क्योंकि percentage का मतलब तो डिवाइड भाई 100 ही होता है उसके बाद सीधे 0 से यह 0 चले गया multiply कर दो तो कितना आ गया तो आगए 2P प्लस 2Q बराबर 5P माइनस में 5Q P को एक तरफ लिया और Q को एक तरफ लिया तो अभी Q को इधर लिया तो कितना गया 7Q बराबर में 3P 7Q बराबर 3P आप एक important छोटा सा point यह सब उन उस्टेंट्स के लिए जो first time पढ़ रहे हैं क्या अगर मैं आपसे पूछू कि P की value बताओ कितनी होगी और Q की value बताओ कितनी होगी तो क्या आप बता सकते हैं अगर मैं आपसे पूछू हा रहूल बोलने की speed थोड़ा कम करता हो थोड़ा कम करता हो एक्चुलि आप लोगों को 2X पर देखने के आदत है ना चलिए क्या अगर मैं आपसे पूछू कि P की value बताओ कितनी है Q की value कितनी है ठीक है तो हम बता नहीं सकते है रियल बात क्या है we can't tell the exact value मेरी इस बात को बड़े अराम से गौर से सुनना आपने पढ़ा तो बहुत अगबट छोटी छोटी बातों पर गौर करो मैं यहाँ पर exact value नहीं बता सकता हूँ बात समझ रहो exact value नहीं बता सकते क्यों नहीं बता सकते समझो अगर मैं कहूँ कि भाई एक हमारे भाई साहब है उनका नाम A है दूसरे भाई साहब का नाम B है इनके पास डेड़ सो आम है 150 mangos है और इनके पास 50 mangos है मैं आपसे पूछता हूँ कि इनके पास जो number of mangos है उनका ratio कितना है तो आप कहेंगे 3 ratio 1 यानि कि हमें ये बात पता है कि A और B के पास जो आमों की संख्या है उसका अनुपात 3 अनुपात 1 है लेकिन इसका कहीं भी ये मतलब नहीं है कि A के पास 3 आम है और B के पास 1 आम है इसका मतलब ये होता है कि अगर A के पास 3X आम है तो B के पास X आम है देखो x की value मैं पूछो आपसे कितनी है तो आप भेंगे sir x की value 50 है x की value कितनी है 50 है लेकिन अनुपात की बात करें यहाँ इसकी संख्या को जब इसकी संख्या से divide कर दोगे इसके पास जितने mangoes हैं उसे इससे divide कर दोगे तो हमेशा 3 ratio 1 आएगा तो हमेशा 3 ratio 1 आएगा अब देखिए यहाँ पर भी वही same चीज लागू होती है यहाँ पर भी वही same चीज लागू होती है मैं यहाँ पर देखो उसने पूछा p ratio q इसमें भी छोटी छोटी गलतियां होती है जैसे कोई answer जल्दबाजी में 3 7 कह देगा कोई जल्दबाजी में answer 7 3 कह देगा और दौनों मैंसे कोई एक ही सही होगा हाँ यह ना अब देखिए तो इसका मतलब देखो इसको दो तरीके से आगे कर सकते है दौनों समझ लेते हैं बहुत छोटी सी बात है बढ़ देख लेते हैं आप एक बार ही क्या करो इस Q को वहाँ पर ले जाओ तो क्या हो गया P by Q बराबर 3 by 7 तो देखो P के सामने क्या है तो हमने देखा कि P के सामने 3 है तो यानि कि P अगर 3 है तो Q 7 होगा अगर 3 हुआ तो यानि कि हम कह सकते है P अगर 3X है तो Q 7X और X से X तो कटी रहा है दूसरा अगर वो A बाई B की form में कुछ ऐसे देखने को मिलता है देखो P बाई Q बराबर 3 बाई 7 तो इसका मतलब यह हुआ कि P की value 3 है तो Q की value 7 है अब इसी बात को इसमें भी समझ सकते हैं कैसे P की value देखिए कितनी है तो 7 है तो Q की value कितनी है तो 3 है यहने क्या बोला P की value अगर 7 है तो Q की value कितनी है 3 है बात को ऐसे भी भाई जब सवाल ऐसे देगा तो तुरन समझा अगर P की value अगर 3 हुई 3 है तो Q की value 7 है ऐसे देता है तो P की value 7 है तो Q की value 3 है आमने सामने वाली चीज देखने, बहुत छोटी सी चीज है, बहुत सोटी सी चीज है, तो यहाँ पर हमें मिल गया कि P ratio Q बराबर 3 ratio 7, बहुत तुच्ची सी बात है, लेकिन इस तुच्ची सी बात पर भी एक सवाल बहुत बहतरीन हम बना सकते हैं, जिसमें अच्छे से अच् आपको मानते हैं, वो गलत आंसर बता देंगे, बताओ करोगे ऐसा सवाल, ऐसा सवाल करोगे, चलिए, अमरदीब धन्यवाद, अच्छा गलत लिख दिया क्या, अच्छा P की वैल, sorry, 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 ठीक है, बहुत यहीं यहीं पर गलत हो गया, तो यहाँ पर इसको ले गए, तो इस सवाल देखते हैं, देखो, यहाँ पर यहीं सवाल में मैं आगे continue करता हूँ, इसी सवाल में, मैं आगे continue करता हूँ, डन है तो पहले D बता दो, चलिए अभी जीत हमें प्रसन्नता हुई, ठीक है, अगर आप देख चुके हो, एप पर वीडियो तो यहाँ मत देखो, ठीक ह तो की वैल्यो थीन है, अब आगे सवाल, पी की वैल्यो अगर शैवन है, तो की वैल्यो तीन है, आप मुझे यह बताइए, प्लस क्यू दिवाइड़ बाइ, पी माइनस क्यू की वैल्यो क्या होगी? इसके बाद लेते हैं मध्या सवाल, कितनी होगी 5 by 2 अगर आप एक बर comment section देखते चलना comment section देखते चलना तो p plus q divided by p minus q यह हो गया हमारा 7 plus 3 divided by 7 minus 3 बात सही है ठीक है अगला सवाल सही सही answer देंगे सही सही answer देंगे अगला सवाल मैं आपसे पूछता हूँ कि बताईए p square divided by p plus q इसकी value क्या होगी आपके options है option a पहले सारे option देख लो 49 by 10 option b 9 by 10 option d 10 by 7 और चलो एक रख देते हैं can't be determined यानि हम पता नहीं लगा सकते can't be determined ये चार option है मालनो क्या होगा a b c a d a b c d बताईए सभी option देखिए क्या क्या option आ रहे हैं maximum से maximum मेरे खाल से दो परसेंट का सही है maximum दो परसेंट ठीक है चली तो दो परसेंट से समझ जाओ कि कौन सा होगा answer correct so the correct answer is can't be determined अब समझो इसको अराम से basic से कि भी can't be determined क्यों हुआ हमने यहाँ पर p की value 7 और q की value 3 put करके जब answer निकाला तो 49 by 10 आ रहा था लेकिन ये गलत क्यों है अब आते हैं फिर से अपने उस basic पर क्या यहाँ पर हमने p और q का ratio देखा 7 ratio 3 यानि कि अगर p 7 है तो q 3 है 7 3 है नहीं इसका मतलब हम कह सकते हैं कि p जो है वो 7x है x की value नहीं पता और q जो है वो 3x है बात सही है तो देखो अगर मैंने p की value यहाँ पर 7x लिखी होती और q की value 3x लिखी होती यहाँ 7x यहाँ पर 3x तो आप देख रहे हो उपर x common आ जाएगा तो आप नीचे x common आ जाएगा और इसी तरीके से उपर भी x common आ जाएगा और x x cancel out हो जाएगा x x क्या हो जाएगा cancel out हो जाएगा लेकिन अगर आप यहाँ पर देखें अगर आप यहाँ पर देखें तो आप यहाँ पर देख रहे हो कि उपर तो x square आ जाएगा 7x का square और divided by 7x plus 3x तो देखो x जब आप common लेंगे तो यह x बच जाएगा तो उपर तो x बच गया अगर यह answer 49 by 10 तो तब होगा जब x की value 1 होगी यानि कि जब हम यह कहें कि नहीं भाई p तो 7 ही है और q 3 ही है लेकिन ऐसा नहीं है अगर x की value 2 होगी तो answer कुछ और आएगा 3 होगी तो कुछ और आएगा 4 होगी तो कुछ और आएगा तो यहां से हम क्या बात को समझते है मयंग अब तो सही कर लो है ना चलो तो इस बात से हम यहां इस निसकर्ष पर पहुंचते है क्या कि जो degree है what is the meaning of degree तो degree का मतलब होता है maximum power maximum power जो होती है मतलब अभी आगे degree पर भी थोड़ा सा बात कर लेंगे बहुत छोटी सी बात है मैं आपसे पूछू कि यह degree सेम होनी चाहिए जैसे अगर मैं आपसे पूछू अगर हमसे यह पूछा जाता इसकी value बता दो तो क्या हम बता पाते इसकी value बता पाते हां या ना बोलेंगे yes या no p square divided by p into में q बात समझ में आ रही है सभी के आ रही है भाई बहुत बढ़िया तो इसका हम value बता सकते हैं बिलकुल बता सकते हैं क्यों क्योंकि अब यहां पर unit x हो जाएगी तो x का square नीचे x into में x x का square तो degree का मतलब होता है maximum power जैसे अब जब यह इसकी power x है इसकी भी power x है मतलब इसकी unit x इसकी unit x तो x square हो जाएगा तो degree कितनी होगी 2 यहां पर भी degree कितनी 2 हर एक पर अच्छा अगर हम यहां पर plus क्या हम इसकी value बता पाएंगे last last लिखते जाना है चोटी चोटी चीजें क्या हम इसकी value बता पाएंगे हाँ यह ना शिट कोई बात नहीं कोई बात नहीं p square divided by p into में q plus 2p क्या इसकी value बता पाएंगे हम हाँ यह ना हाँ यह ना अराम से सोच समझ के सोच समझ के बोलेंगे सब और एक ही बार बोलेंगे हे मन्त love you from कटिहार love you too भई love you too ठीक है चले इसकी value हम नहीं बता सकते हैं क्यों नहीं बता सकते हैं यहाँ पर x square यहाँ पर x square x into x x square लेकिन यहाँ पर x रह जाएगा यहाँ पर x रह जाएगा यानि कि सब की जो हमारी unit है वो क्या होनी चाहिए तो सब की ही unit x square होनी चाहिए बताई clear है तो यह भी can't be determined तो यह छोटे छोटे सवाल है बहुत जल्द यह सवाल भी उठके खड़े हो सकते हैं किसकी value बताओ हम तुरंद गलत बता सकते हैं तो इसलिए याद रखना है कि degree same होनी चाहिए ठीक है चली आगे बढ़ते हैं मनुझ देखो तुम previous year लगा के देखो अगर लग रहा है तो क्या दिक्कत है है ना एक बात देखो एक चोटी सी बात आप सभी के काम की बात देखो क्या हो रहा है आज कल आज कल आप देखो कि यूट्यूब पर यहां वहां इतना सारा material है इतना सारा material है कि हम cover नहीं कर सकते मेरी बात बहुत गौर से सुनिएगा देखे आप मैंसे क्यों ने देखा हो कि कई यूट्यूब चैनल पर कहीं percentage पूरा पढ़ा है किसी ने ratio पूरा डाला बहुत सारा material है अब एक बात याद रखना किसी भी एक को पकड़ लो ठीक है कहीं भी किसी एक पर भरोसा करके उसको पढ़ जाओ फिर आगे कभी कुछ कभी कुछ पढ़ते जाओ देखो ऐसा मत सोचो कि एक साथ मैं 4-5 चीजें इखटी कर लूँगा 4-5 किताबें इखटी कर लूँगा मैं फिर पढ़ना चालू करो नहीं यह सीखने का प्रोसेस है ना वो हमेशा चलते जाता है जैसे मैंने मेरे पास पहले 10 किताब वे थी arithmetic की कभी किसी से कुछ लेके पढ़ ली कभी कुछ तो ऐसा नहीं चीजें खतम होगी अभी भी हम कोई किताब ये कोई YouTube पर चैनल पर ऐसी डाला percentage कोई अच्छा सवाल मिला तो उसे अभी भी उठाते रहते तो जो सीखने का प्रोसेस है वो चलता रहता है आपको selection लेना फिर छोड़ना है क्या छोड़ना है यह तैयारी है न फिर तो जौब करोगे डिपार्टमेंट में तो वह ही कहरो पहले एक किताब उठा उसको खतम करो वो जब हो जाती है तब आगे बढ़ो गल्ती क्या हो जाती है हम चारों किताब एक साथ ले लेते हैं कह practice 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 अकेले खुद बैठ के YouTube पर नहीं खुद बैठ के सवालों से pen चलाओ आजकर आप देखो सब ऐसे देखते रहते हैं मैं अपको देखने वाला subject थोड़ी है कोई GSVS थोड़ी है कि सीधे दिमाग में गुशते जाएगा ऐसे देखते हैं मैं अच्छा हाँ ठीक है बहुत बढ़िया ना मैं आपको बहुत अच्छे से देखो अपना छोटा भाई बेन मानके अपना जूनियर मानके अपने एक आप टीचर इस्टुएंट मानके मैं आपको बड़े काईदे से समझा रहा हूँ कि किसी कोर्स में कोई ऐसा वो नहीं है कि हाँ बही एकदम पढ़ते ह हो जागा नहीं नहीं सिलेक्शन आपकी महनत से ओ भटको मत अपने भरोसा रखो कोई को मेरा कोर्स कोई कोर्स लेने की जरूरती नहीं है अगर आपने कहीं भी एक बार ढंग से पढ़ लिए छोड़ो कुछ नया कहीं नहीं मिलने वाला सब कहेंगे हम जो पढ़ाएंग और पेपर क्लियर नहीं किये, सब चीजें की हैं, तो ये नहीं है कि किसी कोर्स में ऐसा जादू है कि वो तुम्हें नईया एकदम पार करा देगा, डारेक्शन ज़रूरी है, इसमें कोई दोर आए नहीं है, बट एक बार पढ़के प्रैक्टिस करो, ये दिमाग से निकाल दो कि तो मुझे चार कोर्स चाहिए, छे कोर्स चाहिए, ओवो टीचर फलाना कोई अलग पढ़ाएगा, ये गलतिया हमने करें, मैं नहीं चाहता कि आप दोर आएं, ठीक है, चलिए, आगे बढ़तों, इन छोटी-छोटी बातों को लिख लिया करो, या याद रखा करो, बस, ठी ठीक है, अपडेटेटेड तो बहुत बेकार चाहिए, उसको कभी और ही बात करें, अपडेटेड का मतलब सिर्फ तीन साल पढ़ना, पिछले तीन साल के पेपर लगाना ही अपडेटेड है, ये बेकार है, तीन साल का पढ़ जाओग, उसके पुराना नहीं आया, क्या, दस अज़े वो आगे जैसे सम बढ़ते जाएंगे, वो आते जाएगा, ठीक है, प्रतम बार-बार कमेंट ना करिए, बोला तो था कि वो जैसे ही अपना कम्प्लीट हो जागा, उसके चार-पांस दिन बाद रिलीट कर देंगे, ऐसी बात करते हैं, चलिए, आगे बढ़ते हैं तो अपने एक, दो, तीन, चार, पांच, चलिए, पांच का अंसर आ चुका है, पांच का अंसर आ चुका है, चलिए भई, देखते हैं, 40% of A, प्लस B, बराबर 3 by 5 of A, माइनस B, 40% है, यहाँ पर आगे परसेंटेज नहीं कार नहीं लिए, तो 40% का मतलब तुरंद लिखा हम बस A को एक तरफ पहुँचा दो, B को एक तरफ पहुँचा दो, A की value 5 आ गई, और B की value 1 आ गई, तो 5 to 10 और 10 माइनस 3 मतलब की 7 खतम, हाँ है ना, बात clear है, अचा इसमें, sorry sorry, इसमें, अरे कमी है, इसमें कमी है, यह भी can't be determined होगा ना, नीचे यह भी तो होगा, यह can't be determined हो बात समझी, सवाल यहाँ पर typing error था, ठीक है, अरे हिंदी में इसमें क्या लोगे मेरे भाई, बात समझ में आ रही है कि English में, मैं लग, पहले सवाल गलत क्यों था, क्योंकि यह जो हमारा answer आता, वो 7x आता, लेकिन यहाँ पर unit x, यहाँ पर x, यहाँ पर x, यहाँ पर x, तो नीचे आजएगा 7 divided by 5 plus 1, यानि कि 6, आंसर आगया 7 by 6, correct है, बहुत आसान है, आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, आंसर कितना आएगा, 7 by 6, ठीक है, x कैसे रह जाता है विवेक, class को फिर से starting से देखना, चलिए, अगला सवाल, तो यहां पर सबसे पहले आंसर आया है, सत्यम का, then प्रशान्त चिराग आ गया, ठीक है, आ गया भई सबका आ गया, तो गलत ना करो, यहां पर क्या सीधे हमने देखा, कि 120% of a, बराबर 80% of b, percentage से percentage गया, 40 से गया यह दो बार, 40 से गया यह तीन बार, यानि कि a की value अगर 2 है, तो b की value 3 है, तो 2 और 3, 5 ratio, अब यहां पर क्या है, अराम से, जल्दबाजी नहीं करनी है, बी माइनस a कहाई है, a माइनस b कहाई है, तो b पहले, b और a बाद में, तो 3 माइनस 2 यानि की 1, तो दा आंसर इस 5 ratio 1, पांच अनुपात एक, इसको भी कोई गलत कर रहा है क्या, चलिए, आगे देखते हैं अगला सवाल, देखें, जैसे ही आप में से 5 आंसर दे देंगे, अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है, वेट नहीं कर रहे हैं हाँ, मेरे भाई, creator मिथुन, सबसे पहले आंसर दिया है, चिराग ने, देन तुशार ने, देन जोती, सत्यम, चलिए, हाँ संदीप, हाँ, अनकेडिमी ने लगा रखी हो है न, चलिए, क्या कह रहे हैं, अब यहाँ पर भी बहुत आसान है, इस सवाल में हम सीधे उठा सकते हैं, कि A की value 7, मान सकते हैं, 7X होगी, B की value 3X होगी, और C की value 5X होगी, तो बस X, X, X रहेगा, सबकी unit X रहेगी, तो X कट जाएगा, देखो हमें थोड़ा सा alert कब होना है, अभी तक तो ऐसा सवाल आए नहीं, लेकिन alert हम तब हो जाएंगे, जब वो एक option देदेगा, can't be determined, C and D, या none of the above, वहाँ पर थोड़ा alert हो जाना है, अगर हम से paper बनवाए, हम बिलकुल वो सवाल डालेंगे, क्योंकि 80% जनता गलत करेगी, तो यहाँ पर तो कुछ नहीं था, 7, 3 और 5 value डाल देनी थी, 7 और 3, 10 और 5, 15 ratio, 7 का double गया, 14, 14 में से गया, 3, 11, 11 में से गया, अपना 5 तो आ गया, 6, 3 से कट रहा है, तो 5 ratio 2, बात clear है, अच्छा 4 आ रहा है क्या, 5, 4, कहाँ पर गड़ कर दी, 1 second, 7, 2, 14, 14, 14, और 3, add करना था, minus कर दिया, ठीक है, sorry, 14 और 3, 17, 17 में से 5 गया, तो 12, ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं, अगले सवाल पर, अरून अब उस पर ही काम चल रहा है, देखते हैं, क्या होता है, उस पर काम चल रहा है, बिलकुल, तगड़ी तरीके से, मतलब क्वालिटी चेंज वाला उप्शन देना, उसमें, चले शुबम, क्रियेटर मिथुन, इसका जवाब बहुत लॉजिकल है, आप समझ पाएंगे, अना, मत क्लास के एंड में, जुड़े रहेंगे तो मैं बताऊंगा, 1, 2 आ चुक है, आगे बढ़ते हैं भाई, क्या कहा रहा है सवाल, A, B, C, D, E, F का जो रेशियो है, वो 1 रेशियो टू, इसका मतलब समझ रहें, एक्शली मैं यह समान उपात है, रिप्रपोर्शन है, यानि A by B बराबर है, C by D के और यह बराबर है, E by F के, और यह बराबर है 1 by 2 के, तो इसका मतलब क्या है, कि मैं A की वेल्यू, C के बराबर, और C की वेल्यू, E के बराबर, उस सबको 1 मान सकता हूँ, B की वेल्यू, D के बराबर, D के वेल्यू, F के बराबर, उसको 2 के बराबर मान सकता हूँ, सवाल मैं कह रहा है कि भाई 3a प्लस 5c प्लस 7e की value बताओ सबकी जगे 1 डाल देंगे तो 7, 3, 10, 5, 15 divided by वहाँ पर भी क्या है 15 है और 15 into में 2 आ जाएगा हाँ है ना ये क्या है 7 प्लस 3 प्लस 5 तो 15 और b d f सब बराबर है तो 15 into में 2 15 से 15 गया तो फिर से हमारा आंसर कितना आ गया 1 by 2 या 1 ratio 2 1 by 2 या 1 ratio 2 ठीक है अभी देखो एक दो सवालों के बाद ही आपको बहुत बहतरीन चीज मिलने वाली है चिंता नहीं करना बस चलिए हैडिन डालेंगे टाइप अच्छा 2 कैसे आया कहां पर 2 कैसे आया ये वाला 2 हमने a की value 1 माली c की value 1 माली e की value 1 माली b की value d के बराबर और f के बराबर जो कि 2 के बराबर माली तो जब आप इन तीनों को add करोगे तो आप क्या लिख सकते हो 7 plus 3 10 plus 5 15 उपर आप लिख सकते हो 15 a क्योंकि a c e सब बराबर है नीचे लिख सकते हो 15 b a b b d f बराबर है 15 से 15 गया a की value 1 b की value 2 वही चीज़ है वही 2 है अगला सवाल जिनको आता है बढ़िया नहीं आता तो सीखेंगे बिलकुल मिथुन बिलकुल यही तो बात है सब तो ताम जाम करी रहे हैं न हाई है न बताओ गलत हो तो बताओ मैं तो पहले यह बात बताई सबको बिलकुल clearly चलिए सबका आ गया 4-6-15 चलिए अब इर इसमें भी कौन गलत करा है 2-2-5-2-6-5-2-3-5 कैसे गलत करे हैं देखो सवाल को समझो अराम से बहुत बेसिक सा सवाल है लेकिन यहाँ पर कई स्टुइंट कैसे करते हैं उस पर बात करेंगो और आप बताना कि आप भी ऐसे करते हो दे रखा है कि A और B का जो रेशियो है वो कितना है 2-3 है और B और C का जो रेशियो है वो 2-5 है तो बताओ A B C का रेशियो कितना है A B C का रेशियो कितना है दोखो A लिखा B लिखा और यह हमने C लिखती है अब दोखो A B का रेशियो 2 और 3 का मतलब समझ रहें आप अगर A 2 है तो B कितना है 3 जिनको आता है वो भी ध्यान देंगे मैं एक बात बताऊंगा ठीक है दूसरा क्या कह रहा है जब B हमारा 2 है जब B हमारा 2 है तब C कितना है 5 है जब B हमारा 2 है तब C कितना है 5 है दो creator mython मैं तुम्हें चाहे तो blog भी कर सकता हूं बट यह कोई बात छुपाने वाली तो है नहीं कि यह जो भी मैं पढ़ा रहा हूं वो paid course का promotion नहीं है बिल्कुल है मैं चा paid income होते इत्तू सी इत्तू भी नहीं होती वो भी मैं चाहता हूं कि मैं आपको आगे दूर क्या अगर मैं paid course में पढ़ा रहा हूं यह पैसे लेके कुछ पढ़ा रहा हूं फीस बहुत minimum है तो क्या वो गलत है मैं genuine चीज़ दिखा रहा हूं कि है आपको यह चीज में पढ़ा आजो इधर पर अगर आपको अच्छा लगता है you can join मैं आपको एकदम genuinely बतानी कुशिश करूं कि आपको कैसे पढ़ना चीज़ आई आगे आप जानते बहुत बढ़िया और डराना is not my aim आईए सवाल पर देखिया इसमें आप मैंसे कई इसे करते होंगे कहीं पढ़ा होग कि यहां पर टू है तो टू को यहां पर सरका के यहां लिख दो समझना आराम से यहां पर टू है तो टू को यहां पर उठा के यहां लग दो यहां पर थ्री है तो थ्री को इधर पर करके इधर पर थ्री लिख दो एक बार कमेंट करके बताएंगे क्या आप मैंसे कोई है ज कई सारे ऐसे करते हैं हम इस आदत को आज बदलेंगे हम आज इस आदत को बदलेंगे मैं आपको समझाना चाहरा हूं क्यों अगला सवाल जो है पूछा गया पूछा जाए यह हम कोई बच्चे हैं कि हमें को रटना है कि हम ऐसे सरका के लिख देंगे बहुत आसान हो गया यह चार हो गया, यह छे हो गया, यह 15 हो गया, कितना आसान है, यह मुझे पता है, आपको पता है, तो क्या examiner को नहीं पता, department में से ही कुछ लोग चुनके उनसे ही suggestion मांगी जाते हैं, questions वगएरा के, पहले की time के SSC का तारो, तो question बनाने वाले को सब पता है, कि हम ऐसे कर रहे हैं, यह तरीका बेकार है, यह तरीका क्या है, यह तरीका बिलकुल बेकार है, अब हम समझेंगे क्यों, अभी तो देखो, अभी बिलकुल basic से समझो, कभी दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, बहुत आसानी से हो जाएगा, देखिए क्या, जब A के पास 2 रुपए हैं, तो B के पास 3 है, और जब B के पास 2 रुपए हैं, तो C के पास 5 है, लेकिन यार, अगर मैं A और C को connect करना चाहरा हूं, अगर A और C को connect करना चाहरा हूं, तो इन नोनों को मुझे same करना पड़ेगा न, इन दोनों को same करूँगा तभी तो मैं A को C से connect कर पाऊँगा यानि कि इन दोनों को same कर दो बस हमारा काम हो जाएगा तो मैंने उपर दोसे multiply कर दिया अब देखो ratio का मतलब क्या होता है समझना और जिस student को ढंग से पढ़ना वो full screen करके पढ़ो कमेंट ना करो कमेंट कर दो off ठीक है चलिए अब इस बात पर आजाओ अब इस बात पर आजाओ जब A के पास 2 है तो B के पास 3 है जब B के पास 2 है तो C के पास 5 है हमने कहा कि दोनों को same बनाएंगे अब देखो ratio का मतलब होता है समझना कि अगर आप इससे multiply कर रहे हो तो इससे भी multiply करना पड़ेगा नहीं किया तो क्या हो जाएगा नहीं किया तो change आ जाएगा जैसे मैंने कहा 2 by 3 मैंने नीचे 2 से multiply कर दिया क्या ये सही है अपने मन से नहीं अगर 2 से multiply अपने मन से करना है तो उपर भी करो otherwise change हो जाएगा same way हमने यहाँ पर देखा क्या यहाँ पर 3 है तो यहाँ पर 2 है दौनों को same करना है तो इसको 2 से multiply कर देते हैं तो इसको भी 2 से multiply करना ही पड़ेगा क्यों? हम इस ratio को बना के रखना चाहते हैं मैं इतना detail में क्यों बता रहूँ अगला सवाल आपको बता देगा फिर यहाँ पर 2 है तो इसको 3 से multiply कर देते हैं 6 बनालिया दौनों को तो इसको भी 3 से multiply कर देते हैं तो देखो ऊपर आ गया 4 यहाँ पर यहाँ भी 6 बन गया यहाँ भी 6 बन गया तो 6 और यह आगए 15 क्यों उस बच्चों वाले तरीके पर हम जा रहे हैं, क्यों हम इस बच्चों वाले तरीके पर जा रहे हैं, कि इसको यहां लिख देते हैं, उसको वहां लिख जाते हैं, हाँ या ना, क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, क्लियर करते हैं सवाल को, चलिए, अब जरा इस सवाल को ट अब देखिए जरा देखिए जिनको भी कुछ क्वेरी करनी है किसी तरह के कि वो केवल क्लास के end पर यानि कि 10 मिनिट बाद अब यहाँ पर देखो चलो छोड़ो यहाँ बताओ सचे इंदर पढ़ लो चलो धन्यवाद ठीक है कमेंट देखेंगे थोड़ा और एक इस्ट्वेंट एकी बार कमेंट करें गुर्पीत इस बारे मैं पता नहीं है बट देख लो आप लो देखो यार एबी का रेशियो कितना है आठ और नो और वी सी का रेशियो कितना है बारा और तैईस बारा और तैइस अभी तो यह दखो अभी सी है तो D 12 है तो अगर हम वही बच्चों वाला तरीका लगाने लग जाए तो आप देखो calculation कैसे होगी ये ये दिमाग खराब हो जाएगा नहीं हो जाएगा बताओ आप बताओ ऐसे multiply करेंगे ऐसे करेंगे कौन सी coding कर वाली ये इतना लंबा लिखवा दिया बात को समझ रहे हो अगर D भी आ जाएगा तो कितना लंबा हो जाए मैंने का C अगर 5 है तो D 12 है कितना लंबा हो गया है तो अब इसे बिल्कुल basic से करते हैं क्या ज़रूरत है इस सब को लिखने की बच्चों की तरह ये red वाला हटाओ देखो क्या करना है इसको भी हटाते हैं भी दो देखिए बिल्कुल अराम से चलो यहाँ पर 9 है यहाँ पर 12 है तो इसे भी 3 से कितना हो गया 3669 बताओ कोई दिक्कत हाँ यह ना बताइए आपको यह वाला मेथड सही लग रहा है लॉजिकल भी लग रहा आई थिंक और दूसरा वाला तरीका अच्छा लगा कौन सा जो लगे आप वैसे करें आप अब graduate हो चुके हैं लगभग कुछ तो आप सोच विचार करने लायक हैं आपको चुनना है ठीक है कि मुझे कैसे बहतर लग रहा है बात क्लियर है हमने क्या किया बस कुछ नहीं है इस तरीके से आप आगे की तरफ बढ़ो क्या हमने कितावे नहीं पढ़ी ट्रिक वाली कौन नहीं चाहता कि कम महनत से हमने भी कोशिश करी कुछ इस तरीके से ऐसे कही कितावों में देखा होगा लेकिन वो पल्ले नहीं पढ़ा ढंग से कि यह भी रटेंगे तो कैसे काम चले असली दिमाग तो सवाल को समझने में लगाएंगे यहां भी थोड़ी इतना फालतू की चीज़े करेंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं चलिये आज की क्लास का सेक्इंड लास्वाल है फिर लास्वाल करेंगे फिर जिनको बातचीत करनी है वो बातचीत करेंगी दो चार मैठ फिर अपन चलेंगे ठीक है निक इंग tester के लिए आप यूट्यू पर सर्च कर सकते मैंने बता रख रखा है चलिए रोहित 1-3-6, 1-3-6, 1-3-6, 1-3-6, 4 का आ चुका है, 5, सभी से एक बार request है कि एक student एक बार answer दे, चलिए 1-3-6 आ गया, इतने time में सभी को कोशिश करने की ज़रुवत है, इतने देर में सभी को कोशिश करना है, करने की, क्या कह रहा है, अब देखो तुरन समझो, x, y, z हमने लिखा, आप इसको देखो बस, अगर x, अब देखो ये 3 यहाँ पर आ जाएगा, तो अगर x 1 है, तो y कितना 3, अगर x 1 है, तो y 3 है, बात समझ में आगी, अब ऐसे लिखने की तो जरूत नहीं है, कि x बराबर में y by 3, इस 3 को यहाँ पर लेका है, तो x 1 है, y 3 है, कि दिमाख में ये चीज करेंगे आगे से, या भी भी कर रहे हैं हैं कई, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगर y जो है, 1 है, तो z कितना हो जाएगा, 2, खत्म, 1, इसको 3 बना लेते हैं, 6, आगे बढ़ते हैं, इसमें अभी कोई गलती करेगा, सुभास गुपता पकड़े गए, है न, और कोई पकड़ा गया गया, न, और एक रविता, है, उन्ही का नाल नहीं जो गलत बताएंगे, चलिए, आगे बढ़ते हैं, लास्ट सवाल, आज की क्लास का, निक्की मैंने आपको क्या कहा, कि आपको इंगलीश मैथ, रीजनिंग जियस, मेरे सजेशन्स चाहिए, तो आप बस लिखो, स्ट्रेटरजी फॉर, सब्जेट का नाम, बाई अवधेश दिक्षित, या दिक्षित सर, कुछ भी लिख लीज इसका आंसर बताओ, कितना आ रहा है, इंपोर्टेंट मार्क कर सकते हैं, इस पर ना, कईयों को लग रहा होगा, इसको फटाफट कैसे आंसर देंगे हैं, इसका तो पूरा सॉल्व करना पड़ेगा, चलिए, दस इक्कीस, है ना, अभी दिवास बताता हूं, बताता हूं, देखो, आजाओ, तो सबसे पहले देखो, उसने A, D का हमसे रेशियो पूछा, किसका A और D का, अब एक बात को समझना, यहाँ पर हमें A, B का रेशियो दिया है, फिर B, C का दिया है, और फिर C और D का रेशियो दिया है, तो जो यह पहला वाला सवाल है, A और D का रेशियो बताओ, उसके लिए हम A और D का रेशियो भी देख सकते हैं, यह पूरा निकालने के बाद, लेकिन एक बात को समझेगा कि पूरा निकालने की आविशक्ता नहीं है पूरा निकालने की आविशक्ता नहीं है देखे कैसे अगर आप A by B को multiply करेंगे B by C से और उसको multiply करतेंगे C by D से यह सवाल छोटे छोटे पूछे गए है तो B से B कड़ जाएगा C से C कड़ जाएगा यानि कि हमारे पास A by D आ जाता है तो यह बात ध्यान अखना कि A by D निकालना बहुत आसान है सीधे क्या करना है 3 by 4 इन 2 में 5 by 7 इन 2 में 8 by 9 इन 2 में 8 by 9 इस इस दा आंसर 3 से गया यह 3 times 4 से गया यह 2 times 5 तूजा 10 10 divided by 21 तो 10 अनुपात 21 आंसर आ गया दस अनुपात 21 आंसर आ ठीक है आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं last A B C D का बता दो A B C D का बता दो अभी यह याद रखना कि यह आंसर आया था 10 रेशियो 21 फटाफट निकाला जा सकता है अब A B C D का रेशियो बताईए विवेक अभी रिपीट करता हूँ फिर से करता हूँ रुख जाओ दिव्याश मैंने आपका कमेंट देख लिए अभी रिप्लाई करता हूँ बस यह last सवाल पढ़ ले चिक है देखे रजनीश एक बात को देखो जितना कट सकता है उतना काटना है otherwise वो option आपको नहीं मिलेगा आप अभी भी वोई बच्चो वाला तरीका करें उसको थोड़ा सा correct करेंगे चलो अंदवक्त को अब भेजा जाए बहुत मैंने सुझा शान्त हो जाएंगे चलिए A, B, C, D फटाफट से लिखा जब अराम से देखो A 3 है तो B 4 है जब B 5 है तो C 7 है जब C 8 है तो C जब C 8 है तो D 9 है अराम से चलते हैं हमें move किस तरफ करना है इस तरफ इस तरफ अराम से चलते चलेंगे देखिए हाँ बिल्कुल अखिलेश रिपीट कर रहा हूँ A 3, B 4, B 5, C 7, C 8, D 9 A, B, C, D का रेशियो बताना है अराम से देखो ये 4 है ये 5 है दौनों को सेम करना है तो उपर किस से मल्टिप्लाइ करेंगे 5 से 5 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 5, 3 जब 15 5, 4 से 20 अब यहाँ पर 20 फिक्स हो गया समझेगा यहाँ पर 20 फिक्स हो गया अब जब 20 यहाँ पर फिक्स हो गया तो 4 से नीचे मल्टिप्लाइ करेंगे 4, 5 से 20 जब इससे 4 से मल्टिप्लाइ किया तो इससे भी 4 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो कितना हो गया 28 कहां तक आ गए हम 28 तक अब एक बात समझो ये वाली चीज हमने 28 fix कर दी C की value हम 28 एकदम fix कर चुके है अब उसको हिलाना नहीं है अब एक बात समझो मैं इस 8 को अराम से कोई comment मत करना समझो अराम से किया अब मैं इस 8 को 28 बनाना चाहता हूँ मैं क्या करना चाहता हूँ मैं इस 8 को 28 बनाना चाहता हूँ तो बताओ कैसे बनाएंगे तो देखो जो चीज आपको लानी है देखो हमें क्या करना है मैं इधर पर समझाता हूँ ये चलो यहीं समझो मैं यहाँ पर क्या चाहता हूँ कि यहाँ पर 28 आ जाए तो 28 आ गया लेकिन 28 आ गया अभी तो 8 भी तो है तो 8 से divide कर दो ज्यादा सोचो मत 28 लाना है multiply कर दो हटाना 8 है तो divide कर दो खतम तो अब देखो यानि कि हमें यहाँ भी 28 by 8 से multiply करना पड़े यह तो 28 बन गया पहले ही बन गया तो यह 28 बनाने के लिए इसे 28 बनाने के लिए जिससे multiply किया है उसी सेम चीज से उसे भी multiply करना पड़ेगा 4 से गया है यह 2 बार 4 से गया है यह 7 बार 9, 7 जा 63 divided by 2 divided by 2 यहनि A अगर 15 है तो B 20 है C 28 है और D कितना है ना करो समझ गहे अब एक बार समझ में आरें कि नीचे यहाँ पर 2 बेठा है तो क्या अच्छा लग रहा है गंड़गी लग रही है तो सब को क्या करोगे 2 से multiply करोगे 2 से multiply करोगे अगर सब को 2 से multiply करोगे तो सफाई हो गई कितना 30 40 56 और 63 बताईए clear है सबको clear है सबको अकिलेश फिर से repeat कर देता हूं देखो समझो आराम से हमें करना क्या है देखो अब ऐसा नहीं होता है देखो कोई भी आयंस टीन नहीं है कोई भी आरेभट नहीं है कि बस अगर पहली बार पढ़ना है क्लास में पढ़ा और खतम हो गया क्लास के बाद भी आपको थोड़ा समय देना है देखे जिनने भी पढ़ना था अपनी अभी क्लास होती है खतम हम मिलेंगे फ्राइडे को 6 पिम पर सभी इस्ट्वेंट टेलीगराम चैनल को जॉइन कर ले क्योंकि अगर बाई चांस मैं कभी 6 पिम पर क्लास नहीं भी लेता हूं तो आपको बस देखना यार मेरे को अगर क्लास लेनी होगी मैं 5 पिम तक 5 बज़े तक आपको अपडेट दे दूँगा और एक बहुत इपॉ यूट्यूब से भी अर्निंग हो रही है एक बार देख लो एक लाख व्यूज पर मैक्जीमम 2000 रुपे मिलते एक लाख व्यूज पर थोड़ा सर्च किया करो कोई भी कुछ ही बोलो से मत सुना करो ठीक है तो मैं चाता हूं कि कुछ जो पार्ट है उसका 50% से ज्यादा वाल क्योंकि एक बार ही जिसने फर्स्ट बता दिया वो फटाफट एक रहे है अब क्लास को खतम करो केवल और केवल मैक्जिमम 5 से 10 मिनिट का सेशन होगा लास्ट है 10 मिनिट 10 मिनिट से उपर खीचेंगे नहीं 10 मिनिट का सेशन होगा सिर्फ स्टार्टिंग में थोड़ा सा रखनी पड़ता मुझे जो करना मैं वो करूंगा ही यह सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि हावें कुछ भी जो भी एक इस्ट अच्छा पड़ रहा है वह 5-10 मिनिट में कुछ एक अच्छी अमाउंट को अर्न कर सके बस इसलिए किसे गलत लगता है गलत समझो सही लगता है सह समझो बहुत सोच लिया हम अपने पार्ट पर सही है बस इतना ही चाहिए ठीक है चलिए आगे आ जाते हैं इस सवाल पर बाकी खतम बाकी फिर आज की क्लास खतम हो गई है जिनको अच्छा लगए पर इसमें भी गलतिया निकलेंगी इसमें भी कहीं कहेंगे नहीं सर इससे आप कूर्स देते यह देते ज्यादा नहीं सोचना है जिसको अच्छा लगता है देखन ट्राई हार जीत चलेगी बट मैं चाहता हूं कि आपकी एकदम दिल जो है आपका ऐसे धक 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 करें मैं चाहता हूं कि आपको वह नर्वसनेस फील हो जो अपका एक्जाम देते वक देखना कल देखना है जब एकदम सवाल आएगा हाथ एकदम दिमाग एकदम ब्लैंक आउट होगा मैं वह चीज फील करवाना चाहता हूं ठीक है परसंटेज में से ही होगा जो हमने पढ़ा है उसी में से किसी टाइप पर होगा कुछ ना कुछ होगा सोचना पड़ेगा ब बहुत एकदम जहर नहीं होगा, बहुत मुश्किल नहीं होगा, नॉर्मल होगा बिलकुल, ठीक है, चलिए, अभी बात कर लेते हैं, ठीक है, किसी एक इस्टुएंट को यह समझना था, फटाफ़र से समझ लो, क्लास को एंड करते हैं, टाइम बढ़ते जा रहा है, ठीक है, तो यहनी 5 और 4 का इसम 20 तो ऊपर क्या करते है, 5 से मल्टिप्लाइ कर देते हैं, तो 5 से मल्टिप्लाइ कर दिया, यह, अब इसको 20 बनाना ही, जब हमने यहाँ पर 20 लिख दिया, तो 20 बनाना ही, क्या अब कैसे बनेगा, 4 से मल्टिप्लाइ करो, तो 4 से अगर इसको करोगे 28 by 8 से अगर एक तरफ 28 by 8 से multiply करोगे तो इसको कैसे छोड़ दोगे इसको भी करोगे 4 से गया 7 बार 4 से गया 2 बार 9 7 जा 63 divided by 2 सब को अब 2 से multiply कर देंगे क्योंकि वो नीचे हमें गंदगी अच्छी नहीं लग रही बात सही है वो हमें अच्छी नहीं लग रही ठीक है चलिए तो इसी के साथ जो है